नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Healthy Product Review channel पर स्वागत है। आज की वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं मिनिमलिस्ट की 2% salicylic acid serum को Proskire की 2% salicylic acid serum से, जो दोनों ही सेम रेंज में और सेम पर्पज़ के लिए बनाई गई सीरम है। मैंने इस, इन दोनों सीरम को पर्सनली यूज़ किया है और जो यूजर एक्सपीरियंस मेरा रहा है वो मैं आपको बताऊंगा। इसके साथ ही मैंने कई अन्य यूजर्स का है वो डाटा कलेक्ट किया है, उसके बेसिस पर हम इस वीडियो में इन दोनों सीरम्स का कंपेरिजन है वो करने वाले हैं। आप तो जानते ही हैं कि salicylic acid best ingredient माना जाता है to fight with acne and pimples. अगर आपकी स्किन acne प्रोन है या फिर ज़्यादा oil छोड़ती है, यानी कि acne pimples की अगर आपको प्रॉब्लम है या फिर oil ज़्यादा आपकी स्किन छोड़ती है, तो salicylic acid उसके लिए बहुत ही बढ़िया इंग्रेडिएंट है वो माना जाता है। मोस्ट ऑफ टीनेजर्स को acne pimples की प्रॉब्लम रहती है और बहुत सारे एडल्ट्स को भी acne pimples है वो रेगुलर बेस पर होते रहते हैं, तो ऐसे में salicylic acid का इंपॉर्टेंस है वो बढ़ जाता है। कंपैरिजन की शुरुआत करते हैं। आप वीडियो में जैसा कि देख पा रहे हैं दोनों सीरम्स को minimalist 2% salicylic acid serum and Proskire 2% salicylic acid serum. Price की बात करें तो एमआरपी दोनों की साढ़े पाँच सौ रुपये के करीबन देखने को मिलती है और अगर रियल प्राइस की बात करें तो मिनिमलिस्ट की सीरम आपको पाँच सौ बीस में मिलेगी, जबकि Proskire की यह सीरम साढ़े चार सौ रुपये में अवेलेबल है। अगर आपको इन दोनों में से किसी भी सीरम को खरीदना है तो अमेजन, Flipkart और इनकी ऑफिशियल Website जो कंपनी की रहती है वहां पर अवेलेबल है। सबकी लिंक्स मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं ताकि आपको खरीदने में आसानी रहे। अगर प्राइस के हिसाब से देखें तो Proskire की 2% salicylic acid serum जो है वो अफोर्डेबल रहती है, क्योंकि एक तरफ पाँच सौ बीस रुपये प्राइस है, दूसरी तरफ साढ़े चार सौ रुपये है, तो Proskire को मैं अफोर्डेबल यहाँ पर बोलूंगा। अब मैं बात करूंगा इंग्रेडिएंट की, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट रहते हैं। अगर मिनिमलिस्ट के हीरो इंग्रेडिएंट की बात करें तो 2% salicylic acid शामिल है, जबकि Proskire की बात करें तो उसमें भी 2% salicylic acid शामिल है। अगर इनके अलावा अन्य की इंग्रेडिएंट की बात करें तो होराउंड एक्सट्रैक्ट मिनिमलिस्ट में शामिल है, इसी EGCG के अलावा ओलिगोपेप्टाइड इसमें शामिल है, जबकि Proskire की बात करें तो ग्रीन टी शामिल है जो कि एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है, पैंथेनॉल शामिल है और सिनामन एक्सट्रैक्ट शामिल है जो कि acne को control करने में काम में आता है। तो ऑलमोस्ट इंग्रेडिएंट को देखें तो दोनों की क्वालिटी को मैं सेम बोलूंगा। How to use की बात करें तो आप कोई भी salicylic acid serum use करें तब आपको मैं आपको सलाह दूंगा कि नाइट टाइम यूज है वो सबसे बढ़िया रहता है। रात को salicylic acid serum को लगाएं, सबसे पहले चेहरे को क्लीन करें साफ पानी से या फिर face wash से, फिर आपको सीरम को लगाना है और फिर रात भर के लिए छोड़ देना है। दिन को या रात को कभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन नाइट टाइम है वो मैं आपको सजेस्ट करूंगा। अब मैं बात करूंगा रिजल्ट्स की, कितने दिन में रिजल्ट्स मिलेगा इसकी बात करें तो दोनों ही सीरम अच्छी देखने को मिलती हैं। 30 दिन में रिजल्ट की आप एक्सपेक्टेशन है वो कर सकते हैं, आपको अच्छा रिजल्ट है वो देखने को मिलेगा। अब मैं बात करूंगा सीरम के टेक्सचर की, तो Proskire की जो सीरम आती है वो लिटिल बिट थिक है, वो मैं उसका टेक्सचर बोलूंगा, और मिनिमलिस्ट की ज़्यादा है वो ट्रांसपेरेंट यहाँ पर देखने को मिलती है। स्टिकी की बात करें यानी कि चिपचिपी है या नहीं इसकी बात करें तो Proskire है वो कम चिपचिपी है वो रहती है, जबकि अगर नॉर्मली देखें तो दोनों ही कम चिपचिपी है, लेकिन Proskire को मैं यहाँ मिनिमलिस्ट से थोड़ा सा कम है वो चिपचिपा बोलूंगा, यहाँ पर इसका यह प्लस पॉइंट है वो बन जाता है। अब मैं बात करूंगा दावों की, मतलब क्लेम्स क्या है इन दोनों सीरम्स के, ये बात करें तो दोनों सीरम्स के क्लेम्स है कि सबसे पहले आपके जो acne pimples है वो control हो गए। अगर आपके acne pimples की रेगुलर बेस पर समस्या है, कभी कभार निकलते हैं, आप सीरम को इस्तेमाल कर सकते हैं, आपके acne pimples control होंगे। अगर आपके Excess oil की समस्या है, चेहरा ज़्यादा oil छोड़ता है, ऑयली स्किन है, ऑयली स्किन है, acne prone skin है, तो oil है वो कंट्रोल होगा। salicylic acid को इस्तेमाल करने के बाद में डेड स्किन है वो अच्छी तरीके से रिमूव होगी, जिससे कि Bacteria की प्रॉब्लम कम होगी और acne pimples है वो कंट्रोल होंगे। इसके अलावा ब्लैक हेड और व्हाइट हेड की प्रॉब्लम है तो वो भी समस्या दूर होगी। दोनों ही सीरम्स है वो सेम क्लेम्स करती हैं और सेम काम है वो कर पाती है, लेकिन Proskire का यहाँ मैं एक प्लस पॉइंट एक इंपॉर्टेंट गिनाना चाहूँगा कि स्किन पर्जिंग की जो समस्या होती है, अगर आप कोई भी सीरम वगैरह इस्तेमाल कर रहे हैं उसका थोड़ा सा रिएक्शन होता है, मतलब शुरुआत में स्किन को सूट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। इस समय स्किन है वो थोड़ा सा इरिटेशन है वो दिखाती है, स्किन पर आपके acne pimples है वो थोड़े से बढ़ जाएंगे कम होने के बजाय। तो पर्जिंग की समस्या है वो बहुत सारे प्रोडक्ट्स में रहती है। तो मिनिमलिस्ट में जो सीरम आती है इसको मुझे पर्सनली फील हुआ कि इसमें जो स्किन पर्जिंग की समस्या रहती है, जो कि Proskire की two percent salicylic acid serum में बिल्कुल भी स्किन पर्जिंग की समस्या देखने को नहीं मिलती। यह यहाँ पर प्लस पॉइंट है वो बन जाता है। अगर मैं एब्सॉर्प्शन की बात करूं तो दोनों का एब्सॉर्प्शन है वो बढ़िया रहता है। अगर मैं बात करूं इन दोनों सीरम्स में से बेटर कौन सी रहती है तो दोनों ही सीरम को मैं बढ़िया बोलूंगा, लेकिन Proskire की सीरम है वो यहाँ पर प्लस पॉइंट है वो दो ले लेती है, एक अफोर्डेबल है, दूसरा इसमें स्किन पर्जिंग की समस्या है वो बिल्कुल नहीं रहती है। तो इन दोनों सीरम्स में से मैं Proskire की जो two percent salicylic acid serum है उसको मैं बेटर बोलूंगा। एक तरफ मिनिमलिस्ट की सीरम की बात करें तो उसमें स्किन पर्जिंग की समस्या रहती है जो कि एक डाउन साइड रहेगा, बाकी इसकी प्राइस भी ज़्यादा देखने को मिलती है। अगर मैं साइड इफेक्ट की बात करूं तो कोई भी आप सीरम वगैरह इस्तेमाल करते हैं, कोई भी ब्यूटी प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं तो उसमें मेरी ये सलाह रहेगी कि आपको पेस्ट टेस्ट है वो जरूर लेना है। कान के पीछे की स्किन या फिर हाथ के ऊपर किसी भी सीरम क्रीम कोई भी है उसको लगा कर देखना है। अगर आपकी चमड़ी स्किन है वो रिएक्शन नहीं देती है तो फिर आप उस प्रोडक्ट को इस्तेमाल कर सकते हैं। Sunscreen आपको जरूर लगानी है, कोई भी प्रोडक्ट इस्तेमाल करें, बाहर जब सनलाइट में जाए तो sunscreen लगाए, आपका जो प्रोडक्ट है वो जल्दी इफेक्ट है वो देगा। दोनों ही सीरम्स अच्छी हैं, Proskire यहाँ पर बेटर साबित होती हैं। यह इस वीडियो का कंक्लूजन रहता है। तो दोस्तों यह था हमारा आज का वीडियो। I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी और आप इसको लाइक एंड शेयर जरूर देंगे। कुछ भी सवाल है तो आपको कमेंट करना है। Thanks for watching.